Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, सामान्य हिंदी महत्वपूर्ण जो एमसीक्यूज है पार्ट 48 है और इसमें भी आपको मिलेंगे सामान्य हिंदी के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण ये टेस्ट सीरीज है उत्तराखंड समूह और जनरल पेपर के लिए, हाईकोर्ट क्लर्क जो अभी भर्ती आनी है उसके लिए, और साथ ही जो ग्रुप डी की भर्ती आ चुकी है हाईकोर्ट में, अधीनस्थ जो सिविल कोर्ट है वहाँ पे, ठीक है। और इसके साथ साथ देखिए CTET, UTet, उसके साथ साथ बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम हो या Uksssc के अन्य एग्ज़ाम हो, काफ़ी महत्वपूर्ण एक सीरीज है सामान्य हिंदी की, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, किस शब्द में कोई भी उपसर्ग नहीं है? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपने बताना है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें कोई भी उपसर्ग नहीं लगा है। उपसर्ग क्या होते हैं? शब्दों के प्रारंभ में जुड़ते हैं जो, ठीक है, और अर्थ बदल देते हैं शब्द का, ये कहलाते हैं उपसर्ग। तो यहाँ पे कौन सा शब्द है जिसमें कोई भी उपसर्ग नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्वार्थ, ठीक है। स्वार्थ जो शब्द है उसमें कोई भी उपसर्ग नहीं लगा है, और सुरक्षित, अप्रत्याशित, स्वागत, इन सभी में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। देखिए दोस्तों, उपसर्ग प्रत्यय आपको अच्छे से पढ़ने होंगे तब समझ में आएंगे, ठीक है। उपसर्ग जो शब्दों के प्रारंभ में लगते हैं, प्रत्यय जो होते हैं शब्दों के अंत में जुड़ते हैं, तो ये आपको अच्छे से आने चाहिए। अगला देखिए, अधि उपसर्ग से बना शब्द नहीं है। तो इनमें से कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें अधि उपसर्ग नहीं लगा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अधीर, ठीक है। तो अधीर जो शब्द है इसमें अधि उपसर्ग नहीं है, और बाकी जो शब्द है अध्यापन, अध्यावसाय और अध्यादेश, यहाँ पे अधि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ऋणमुक्त समस्त पद का विग्रह क्या है? तो ऋणमुक्त जो शब्द है, अगर हम इसका पद विग्रह करते हैं तो सही अर्थ क्या होगा या सही ऑप्शन कौन सा होगा दिए गए यहाँ पे जो विकल्प हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऋण मुक्त का मतलब होता है ऋण से मुक्त, मतलब ऋण से छुटकारा, ठीक है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ऋण से मुक्त। अगला देखिए, किस शब्द का संधि विच्छेद शुद्ध नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा संधि विच्छेद है जो शुद्ध नहीं है? तो संधि का जो चैप्टर है बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो संधि वाला जो टॉपिक है आप इसको क्लियर करें। मैंने देखिए हिंदी की प्लेलिस्ट में दिया है संधि का पूरा टॉपिक ट्रिक के साथ दिया है, आप अच्छे से याद कर पाएंगे अगर ट्रिक समझ में आ जाएगी तो। तो आप देख लीजिएगा एक बार सर्च करके। तो यहाँ पे सही संधि विच्छेद नहीं हुआ है ऑप्शन ए में, मात्राधन आनंद, ठीक है, मात्रानंद। अगर मात्रानंद का हम संधि विच्छेद करते हैं तो ये हो जाता है मात्र धन आनंद, ठीक है, मात्र धन आनंद होगा, यहाँ पे मात्रा दिया है। बाकी सभी सही हैं इसमें संधि विच्छेद। सदा धन एवं सदैव का होता है, पितृधन अनुमति पितृनुमति का होता है, और परम धन औदार्य परमोदार्य का होता है, बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, अवर शब्द का विलोम क्या होगा? तो अवर का विलोम बताना आपने। तो अवर का विलोम होता है प्रवर, ऑप्शन सी इसमें सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर छः, कौन सा शब्द कामदेव का पर्यायवाची नहीं है? तो दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द कामदेव का पर्यायवाची नहीं है? दोस्तों आपने गौर किया होगा, जितनी भी टेस्ट सीरीज आते हैं वहाँ पे आपको या तो कामदेव या पृथ्वी या आकाश या कमल या पानी या मेघ या भंवरा या हिरन, हाथी, ठीक है, ऐसे ज़्यादा पर्यायवाची देखने को मिलते हैं। तो इनके जितने भी पर्यायवाची याद हो सकते हैं आपसे, आप उनको याद कीजिए, ठीक है। कामदेव काफ़ी बार पूछा जाता है, इंद्र का भी काफ़ी बार पूछा जाता है, पृथ्वी, ठीक है, इनको आप अच्छे से याद करें। तो यहाँ पे कामदेव का पर्यायवाची नहीं होगा, ऑप्शन डी अरविंद, ठीक है। इसके अलावा अनंग, मनसिज, कंदर्प, ये सभी कामदेव के पर्यायवाची हैं, जबकि जो अरविंद है ये कमल का पर्यायवाची है। कामदेव का अन्य पर्यायवाची होता है मनोज, ठीक है, मनोज भी होता है, ध्यान रखेंगे। किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है? तो देखिए, जब तक आप संधि अच्छे से देखेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक संधि के क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको काफ़ी डिफिकल्टी होगी। तो विसर्ग संधि आपको पता है, संधि के तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और तीसरी होती है विसर्ग संधि। तो विसर्ग संधि कौन से शब्द में नहीं है? अब इनका संधि विच्छेद अगर आपको सही सही पता होगा तब आप बता पाएंगे, ठीक है। तो आपको संधि अच्छे से याद करना जरूरी है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है पयोद, पयोद में विसर्ग संधि नहीं है, बाकी सभी में विसर्ग संधि है। अनुधन स्वार, मनहदन अनुकूल, ठीक है, मनस्ताप, सभी में विसर्ग संधि है। तो एक बार आप जरूर देखिएगा संधि का टॉपिक। अगला देखिए, ऊष्म महाप्राण वर्ण कौन सा है? तो देखिए ऊष्म महाप्राण वर्ण, तो वर्णमाला मैंने पूरा एक चैप्टर दिया आपको, जिसमें स्वर और साथ में मैंने व्यंजन भी दिए हैं। कौन सा अघोष होता है, सघोष होता है, महाप्राण कौन सा होता है, अल्पप्राण वर्ण कौन कौन से होते हैं, अच्छे से समझ जाएंगे अगर एक बार वर्णमाला वाला टॉपिक आप देखेंगे तो। तो यहाँ पे ऊष्म महाप्राण वर्ण है, ऑप्शन डी सौ, ठीक है। तो जो सौ है हलंत के साथ ऊष्म महाप्राण वर्ण बोला जाता है इसको। बोले ना आप, बोल के देखिए सौ। अगला देखिए, प्राथमिक स्तर पर भाषा अध्ययन में मुख्य तत्व क्या होगा? अगर हम प्राथमिक स्तर पर भाषा का अध्ययन करते हैं तो इसमें सबसे प्रमुख तत्व क्या होगा? क्वेश्चन को समझिए। तो राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, शब्द भंडार अभिवृद्धि, ठीक है, शब्द भंडार अभिवृद्धि। वाक्यांश के लिए कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो यहाँ पे देखिए आपको वाक्यांश दिए गए हैं और इसके आगे वाक्यांश के लिए एक शब्द दिया गया है, एक सेंटेंस इनमें से गलत है, तो कौन सा है वो सेंटेंस आपको बताना है।
तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन ए, ठीक है, ये वाक्यांश यहाँ पे बिल्कुल गलत है। देखिए दोपहर के पहले का समय पूर्वाह्न कहलाता है, सही है। जिसे जाना न जा सके अज्ञेय, जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित, सही है। क्षण या शीघ्र टूटने वाला खंडहर, ये बिल्कुल गलत हो गया। क्षण या शीघ्र टूटने वाला कहलाता है भंगुर, ठीक है, भंगुर कहते हैं क्षण या शीघ्र टूटने वाले को। अगला देखिए, स्त्री पुरुष में प्रयुक्त समास कौन सा है? स्त्री पुरुष में जो समास है कौन सा है, ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, द्वंद्व समास है। देखिए द्वंद्व समास की एक विशेषता होती है दोस्तों, ठीक है, ये हमेशा विपरीत युग्म वाले जोड़ा होता है। जैसे स्त्री पुरुष, स्त्री का विलोम क्या हो गया, पुरुष हो गया। जैसे दिन रात, दिन रात में भी क्या होता है, द्वंद्व समास होता है। लाभ हानि, लाभ का उल्टा क्या होता है, हानि तो होती है ना। और इसके साथ साथ द्वंद्व समास को पहचानने का सबसे सरल तरीका है जो ये बीच में डैश आता है, ठीक है, इन दो शब्द युग्मों के बीच में डैश होता है। देखिए स्त्री पुरुष के बीच में भी है डैश, तो इससे आप एकदम पकड़ लेंगे कि ये द्वंद्व समास है। द्विगु समास संख्या बोधक होता है, कर्मधारय समास में आपको पता है, और अव्ययी भाव समास में क्या होता है, अव्यय लगा होता है। बहुव्रीहि समास में क्या होता है, समास विग्रह करने पर कोई तीसरा अर्थ निकलता है, ठीक है। तो जैसे बहुव्रीहि समास का उदाहरण दूं मैं आपको एक, दशानन, ठीक है, दशानन। तो दशानन को अगर मैं विग्रह करता हूं तो इसको दस हैं आनंद जिसके, मतलब दस हैं सिर जिसके, लेकिन दस सिर किसके थे, रावण के थे, निकल गया ना तीसरा अर्थ है। तो दशानन में कौन सा समास हो जाएगा, बहुव्रीहि समास हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपने पहचानना है। अगला देखिए, जातिवाचक एवं व्यक्तिवाचक संज्ञाओं का कौन सा युग्म गलत है? तो एक तरफ जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण दिया गया, एक तरफ व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण दिया गया, यहाँ पे युग्म दिए गए, कौन सा इनमें से गलत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कुत्ता पिल्ला, ठीक है, ये बिल्कुल गलत है। देखिए स्त्री क्या है, एक जाति का बोध कराती है, श्वेता हो गई इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा, कोई व्यक्ति है श्वेता, ठीक है। पर्वत हो गया, देखिए जातिवाचक संज्ञा का उदाहरण, हिमालय हो गया, पर्वत की एक नाम है तो व्यक्तिवाचक में आ गया। नगर हो गया, देखिए जातिवाचक, और जयपुर हो गया एक नगर का नाम, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण हो गया। कुत्ता देखिए यहाँ पे व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण होता है, ठीक है। और कुत्ता कौन सी जाति से आता है, ये एनिमल है, जानवर है, ठीक है। तो यहाँ पे जानवर और कुत्ता होना चाहिए था, ठीक है, तब बिल्कुल सही होता है। प्रताप को प्रताप उच्चारण करना कौन से प्रकार के अशुद्ध उच्चारण का भेद है? अगर हम प्रताप को प्रताप बोलते हैं तो कौन सा अशुद्ध उच्चारण का भेद है ये? तो ऐसे अशुद्ध उच्चारण के भेद को कहा जाता है स्वरागम, ठीक है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। देखिए काफ़ी नया क्वेश्चन है, आपको देखने को मिला होगा, इसको बोलते हैं स्वरागम। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो कौन सा शब्द है जो तत्सम है? देखिए तत्सम शब्द वो होते हैं जो डायरेक्टली संस्कृत से उठाए गए हैं, या यूं कहिए कि ये संस्कृत के ही शब्द हैं, ठीक है। तो कौन सा दिए गए ऑप्शन में से तत्सम है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पृष्ठ।
बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है, तो यहाँ पे नहीं है बताना है आपने, कौन सा इनमें से बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पंसेरी, इसमें बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। बहुव्रीहि समास का मैं आपको बता चुका हूँ, बहुव्रीहि समास में क्या होता है, जब समास विग्रह करते हैं हम तो तीसरा कोई अर्थ निकलता है। ठीक है, पंसेरी में नहीं हो रहा है ऐसा, बाकी सभी में हो रहा है। अगला देखिए, खौ कैसा वर्ण है, तो खौ जो होता है कैसा वर्ण है। ठीक है, अघोष सघोष सब मैं आपको बता चुका हूँ वर्णमाला में, अगर आपने देखा है तो आपको आंसर आएगा। तो ख होता है अघोष व्यंजन, ऑप्शन ए सही आंसर है। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है, तो कौन सा है इसमें वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध है, तो सही आंसर है इसमें तदोपरांत। ठीक है, ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा। वाल्मीकि सही है, अकिंचन सही है, सदुपदेश सही है, तदोपरांत है यहाँ पे, तदोपरांत, ये तदुपरांत होता है। ठीक है, तदुपरांत ऊ की मात्रा होती है यहाँ पे, तदुपरांत, यहाँ पे तदो है। निम्नलिखित में से अकर्मक क्रिया बताइए। देखिए हाल में ही टॉपिक दिया था मैंने, सकर्मक क्रिया क्या होती है, अकर्मक क्रिया क्या होती है, कैसे इनको पहचानेंगे, बहुत ही आसान और सरल भाषा में मैंने वो टॉपिक दिया था, जिसने देखा होगा समझा होगा। यहाँ पे जो अकर्मक क्रिया है वो रोना है। ठीक है, रोना, ऑप्शन डी। निरपराध में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है, तो देखिए निरअपराध या निरपराध में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हो रहा है, तो उपसर्ग मैं बता चुका हूँ प्रारंभ में ही वीडियो के, जो शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं, ठीक है, और अर्थ बदलते हैं शब्दों का, वो उपसर्ग कहलाते हैं, अंत में जुड़ने वाले प्रत्यय कहलाते हैं। तो निरपराध में कौन सा उपसर्ग हो जाएगा, ऑप्शन सी निर। ठीक है, नी और आधा रॉ। लास्ट है देखिए, निम्न में से कौन सा वारिद का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो वारिद का पर्यायवाची इनमें से कौन सा नहीं है, महत्वपूर्ण है, पर्यायवाची से काफी क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। ठीक है, वारिद का मतलब होता है बादल। ठीक है, और यहाँ पे देखिए मेघ, पयोद, घन, ये सभी बादल के पर्यायवाची हैं, तो कौन सा नहीं होगा, अंबुज इसमें वारिद का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अब आप हर क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे को बताएंगे अंबुज किसका पर्यायवाची है। ठीक है, लास्ट एक दो दो चार टेस्ट पहले आया था ये, बिल्कुल मैंने बताया था आपको, अंबुज का पर्यायवाची आप ज़रूर बताइएगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य हिंदी तो मैं आपको सिंपली बोल दूं, ये तो आपकी टेस्ट सीरीज है जो आपका यहाँ पे विश्लेषण करेगी कि आप कितना अच्छा कर रहे हैं, कैसे पकड़ रहे हैं टॉपिक को, कितने सही आंसर कर रहे हैं। लेकिन सामान्य हिंदी को हल करने के लिए आपको जो डिस्क्रिप्टिव टॉपिक हैं इन पे ज़्यादा पकड़ बनानी होगी, बुक्स को ज़्यादा पढ़ना होगा। ठीक है, अच्छे से समझना होगा, संधि, सर्वनाम, संज्ञा, वाक्य भेद, शब्द रचना, जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, संधि हो गई, खासकर अलंकार हो गए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है सभी परीक्षाओं के लिए जहाँ पे सामान्य हिंदी पूछी जाती है। तो आप इनको अच्छे से याद करें। कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं सोच रहा हूँ जल्दी और फिर से मैं शुरू करूँ। देखिए टॉपिक तो मैंने सभी दे दिए हैं, लेकिन फिर से फ्रेश टॉपिक शुरू करने की सोच रहा हूँ मैं, तो जल्दी आपको मैं डिस्क्रिप्टिव सेशन भी दूंगा, आप अच्छे से तब तक अपनी स्टडी करें। तो जल्दी मिलते हैं दोस्तों। कैसा रहा आज का टेस्ट, कितना स्कोर किया आपने, कमेंट कीजिएगा। साथ ही कोई डाउट क्वेरी होती है तो वो भी पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। मैं आपको जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट टॉपिक में। अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।